सिंग आज दो तर्म तेजलम दी अत होई लोग आत मारों दी कुरलाम दी सी चपे चपे मनुखता कतल हो के दाटे रब यके तरिले पाम दी सी आदम खोर बने आसी खुद आदम आड मजब दी जुलम कमाम दी सी जालम राज ने ऐसे जुलम की ते रभी जात वितर थराम दी सी रभी जात वितर थराम दी सी रभी जात वितर थराम दी सी अकाल पुरक पासों में अजय कठोर जुलम सैंड नहीं सी हो रहे उन्हाने सोचिया कि किसे महापुरक नो दुनिया विच पिजया जावे जिड़ा इस जुलम दा नास करे ते लोकानो प्रभु नाम जपन वन दावे अकाल पुरक ने तपसवी गुरु साबनू ए आदेश दित्ता के ओ हिंदोस्तान विच जनम लेंड अकाल पुरक दे आदेश अनुसार गुरु गोबिन सिंग जी ने बाई दिसंबर 1686 स्वीनू बिहार प्रांत दी राज़ताने पटना विखे अवतार तारया आप जीदे पिता नौमी पात्षाही शिरी गुरु तेक बहादुर जी ते आप जीदी माता दानाग माता गुजरी जी सी गुरु तेक बहादुर जी ओसमे असाम वाल गए हुए सन उनानू असाम विखे ही खबर पेजी गई पटना विखे शैर दे लोकानू जादे खुश खबरी मिली ता सारे लोग बहुत खुश हुए गुरु साब जी दी दादी माता नानकी ने गरीबा नू बहुत दान दिता खुले लंगर लाई ते राद नू दीप माला कीती गुरु साब दे मामा किरपालचंद दी उत्थे मौजूद सन ओ गुरु जी दी पूरी सेवा संबाल कर दे सन ते वार वार केंदे सन कि सड़े कर आप गोबिंद ने अफ्तारता है इसले बाला प्रीतम दा नाम गोबिंद राई रख्या गया पीखन शाह एक पहुंचे होय फकीर संद उनाने रब दी एन्नी पक्ते कीती सी के आप ही रब्बी रूप बन गई सन ओ पंजाब दे एक पेंड स्याना दे रेंड वाले सन उनादा जनम एसे पेंड वेची सन 1627 वीनु होया सी उनादी एबादत दे पाग पवित्तर जीवन दो प्रभावित होके इलाके दे लोग उनादा बौध आधर्मान करते सन लखा, हिंदू, मुसल्मान उनादे पैरोकार सन एक दिन जदो अपनी इबादत वच लीन सन ता उनानू पूरब वाले पासे रब्बी नूर दिखाई देता उनाने अपने रब्बी ज्यान राही समझ लिया के पूरब वाले पासे किसे रब्बी महापुरख ने जनम लिया एस रब्बी जलवे दी खेच कारण उना पच्छम दी बजाए पूरब वल से जदा कीता उनना दे पैरोकार उनना दे इस कारज दे बहुत हैरान हुए ते उनना ने इस दा कारण पुछिया पीर जी ने दस्या कि आज मैं पूरब वाले पासे पठना शैर एक रब्बी नूर दा जल्वा विख्या उत्ये एक महा पुरख दे कर रब्बी पैगंबर ने जनब लिया है मैं उस बालक दे दर्शन करना चौना पीर जी अपने कोज चोनवे साथिया नो लेके सैंकडे मीला दा सफर करके गंगा किनारे पठना शैर विखे पौँच गए पीर जी ने दर्वाजे थे पौँच के बाला प्रीतम दे दर्शना दी मंग कीती उस वेले करविच मामा किरपाल चंद दादी माता नानकी जी ते माता गुजरी जी हाजर सन ओ पहला डरे के कोई जासूस जैंवेरी दुश्मन ही ना होवे पर जद पीर जी बारे उनानू पता लगा ता उनाने सार्यानू आदर्मान नाल दिवान खाने वेच बिठाया पीर जी दे आउन दी खबर सुन के पटने दी होर सिक संगत वी जुड़ गई ते सारा दिवान हाल प्रिमिया नाल पर गया मामा किरपाल चांद जी बाला प्रीतम नू लेके दिवान हाल वेच आ गए बाला प्रीतम दे दर्शन करके उनाने सिजदा कीता ते चरण भूसी कीती पीर पिखन शाजी अपने नाल दो मठ्याई दे कुझे विल्याए सन फेरोनाने दोमे कुझे बालक शिरी दसमेश जी वाल बदाए ते बेनती कीती के हजूर इना विचुँ तोड़ा कुझा केड़ बालक शिरी दसमेश ने दोमा कुझे आउते अपने दोमे हाथ राख देते पीर पिखन शा ने फेर बड़े सतकार नाल दसमेश अके सिजदा कीता ते उना दे कोमल छोटे छोटे चर्ना नू चुम लिया दोमे कुझे दसमेश नू पेंट करन दी पजाय पीर जी ने एक कुझे आपने चेलिया नू फड़ा देते इना कुझे आदे बारे सब नू बड़ी हरानी होई पीर जी दे चेलियां ते जुड़ी होई सिख संगत ने इना कुजियां दी बुजारत नू समझाउन बारे बेंती कीती पीर जी ने दस्या जादे इस रब्बी नूर ने जनम लेया सी ता मैं इस समझया सी कि ये हिंदुआंदा साथ देवेगा के मुसल्माना दा इसले एक कुजा मैं हिंदुआंदा प्रतीक बनाया सी ते दूसरा मुसल्माना दा मैं है सोचया सी कि जे ए हिंदुआंदा वाले कुजे दे हाथ रखनगे ते ए हिंदुआंदी सहायता करणगे ते मुसल्मान दा नाश करणगे पर जे ए मुसल्माना वाले कुझे ते हाथ रखनगे, फेर ए मुसल्माना दा साथ देंगे, ते हिंदुआ दा नाश करनगे पर दोने कुजियां ते अपने कोमल हथ राख के इना नी स्पष्ट करते था है के ए मुसल्माना ते हिंदुआं दोमादे पीर होनके ते दोमादी रख्या करनके ओकेवल जुल्म दा नाश करनके ते सब नू रबदा नाम जपन लई प्रेरित करनके एसले मैं अपने सारे चेलेयां ते होर साथियां नू बेनती करता के गुरुजी नू मथा टेको सिजदा करो ते ओस्तो मुँ मंगियां मुरादा पाओ इस तरह दर्शन करके पीखन शा वापस अपने डेरे आ गए जद ओ थोड़े वड़े होए ता हान दे साथियां नाल खेडन लगे ओ आमसादारन वालियां खेडानी खेड़ देशन सगों अपने साथियां दियां दो टोलियां बनालें देशन ते एक टोली दूजी टोली नाल टाकरा करती सी उना दे सारे साथी उनानु अपना लीडर मान देसन ते उना दे हर हुकम नू पूरा करतेसन ओ समय पटने विच एक बड़े सतकार योग पंडित शिव चांद जी रें देसन ओ बड़े सचे सुचे ब्रामन सन एक दिन पंडित शिव चांद जी गंगा किनारे एकांत विच बेठे अंतरत्यान होए प्रभुदी अराधना कर रहे सन उनानू उस वेले लागर्यासी जिवियो पगवान दे दर्शन कारी लेन के उस समय शिरी दसमेश जी खेड़ दे खेड़ दे उस थांज आपुचे जिते पंडित शिव चंद पगदी का रहे सन शिव चंद नू अक्खा मीटी समाधी वेच बैठे वेह के गुरु जी हौली हौली उना दे पास गए ते पंडित जी दे कन्ना कोल मूँ करके बोले पंडित जी चार पंडित जी एकदम तरपक गए ते अपने समने एक सुन्दर बालक नू वेह के हरान रह गए बालक नियां गोल गोल चमकता रखा हसूं हसूं करदा चेरा ते फुर्तीले सरीर नू वेह के ओ की ले गए ते काफी समाध टिक्टिक इलाई बालक वल तक दे रहे उन्हानू एंज विश्वास हो गया के प्रभू एक बालक ता रूप तार के उन्हा पास आ गए हों ते उन्हा दियां सारियां मुरादां पूरियां हो गया हों प्यार विच खीवे होए पंडित हुराने चट सिर निवा के गुरुजिय के मथा देक्या देख्या, तू मेरा बाला प्रीतम है, आज मैंनू प्रभू आप मिल पे हैं। राजा फतेचंद मैनी, पठने दा एक बहुत वड़ा समिधार सी। सरकारवलों उसनू राजा दा खिताब दिता होया सी। पंडत शिवचंद जी ने उननू बे उलाद बेखके क्या, तू अनू कब राउंदी कोई लोड नहीं। मैं एक बालक विच प्रभू विख्या, सारे उसनू बाला प्रीतम केंदे ने। बाला प्रीतम तो अडिया सारियां काम नामा भूरियां कर सकता है। पर तू अनू उस दी अराद ना करनी पएकी। दिन राद बाला प्रीतम दा त्यान तरो उँ जरूर तू अनू दर्शन देगा। एक दिन जद दोमें अंतरत्यान होए बैठे सन। ता अचन चेत निकियां निकियां को मल बावाने। राणी नू कोटलिया ते उस दी गोदी विच बैके क्या। मा, मैं आ गया हा। राणी ने जद अखा खोल के विख्या। ता एक सुंदर ते अलोक एक बालक उस दी गोदी विच बैठा हस रहा सी। ओई कल्ला नहीं सी। उस नाल खोर वी बालक सन। जेडे मलक रही लागे आ बैठे सन। राजा फतेचंद वी एक उतक बेखके हैरान हो रहा सी। बाला प्रीतम ने हस्दे हस्दे क्या। माजी सान। बहुत पुख लखी। राणी ने फतेचंद रुक्या। कि चाटे जाके बजार तो मिठाईयां ते फल लैओं। पर बाला प्रीतम ने तुरंत क्या। असी मिठाई नी खानी। असीता ओप पूरियां ते छोले खाने ने जेड़े बणाखे अंदर रखे ले। राणी चाटोटके अंदरों सारियां पूरियां ते छोले लैयाई। बाला प्रीतम ने सारी चंगेर अपने हाथ पडलेई। ते सारियां पूरियां छोले। राजा राणी ते अपने साथियानू वर्ता देते। एक पूरी ते कोच छोले आप विखा दे। उस देन तो बाद राजा फतेचांद ते उस दी राणी बाला प्रीतम देपक्के शर्दालू बांगए। बाला प्रीतम रोज आपने साथियानू लैके जानदे ते पूरियां छोले खानदे। बाग विच खेड़ते, फल तोड़ते, बुट्यानू गोड़ी देंदे, ते माली देनाल होर बुट्य विलांदे रेंदेसां। हाले तक वी शिरी दसमेश्ची द्वारा लाए गए, कई बुटे ओस बाग विच मौचूधने। राणी ने होर पुत्तर दी ख्वाहिश छड़ दिती, ते अपने करणू गुर्द्वारा बनालेया, जिते रोज पाठ ते कीरतन हंदा। जद तक बाला प्रीतम पठने विच रए, ओर रोज राजा ते राणी नो मिलन चांदे रए। बाला प्रीतम दियां खेडामी बढ़ियां अनोखियां ते वचित्तर हुन दिया सा। ओजे किसे व्यक्तिनों तंग करदे, ता उस विच भी कोई पेदी हुन दा। गुरु करदे नेडे ही एक माई रेंदी सी। ओ बहुत करीब, ते उसता कोई तीप उत नही सी। इस करके वो चर्खा करदके अपना गुजारा करदी सी। जद माई चर्खा ना करदी हुन दी, ता बाला प्रीतम उस दे करजा के सारियां छलियां ते पूरियां बेडे विच खिलारतें दे। ओ माई बहुत दुखी हों दी, ते उलामा लेके माता गुजरी जी पास ओं दी, माता जी उसनो काफी पैसे देके मोड दिन दी, एक दिन जद माता जी ने बाला प्रीतम पासों पुछ या, के ओ छलियां ते पूरियां क्यों खिलारदा, ताउना क्या, मैं उसनियां छलियां पूरियां एसले खिलारदा, कि उसनी करीबी कटी जावे, जद उस शिकायत लेके तो अड़े पास ओं दी है, ताथ उसी चोखा तन देके तोड़ते हो, माता जी बालक्तियां इना वचित्तर कला दो, बहुत खुश हो जगता सेट पटने दा एक बहुत वड़ा व्यपारी उस दा व्यपार हिंदोस्तान दे वड़े वड़े शेरा वेच जालदा सी, सैंकडे लोग उस दे नौकर ते वड़ियां वड़ियां हवेलियां साल, पर एक गल्दी काट सी, उदे कार कोई पोत नहीं सी, गुरु ते एक बहादुर जी, जद पटने पहुँचे, ताँ उस देश सुनके निहाल को जांदा, उस दा मन सचे प्रबु दे नामवल लग्या, पर फिर वी मन विच कई वारों दा, जे प्रबु एक पोत दे देंदा, ता मैं दुनियाई जाल विच्चो मुक्त हो सकता गुरु जी ने जाद विख्या, जगता बैठा होया है, कैंड लग्ये, जगता, तु रोज ही कुछ ना कुछ लंगर वास्ते लेकिया होना है, अज साठा विच्चित है, कुछ कर वास्ते लेई जा जगते दाचेत खेड़ गया, मान खुशी नाल पार गया, सोचन लगा, आज गुरु जी ने कुछ देंद लई क्या, पर मैं मंगदा कुछ नहीं, गुरु साब ने क्या, जगते, मेरे कोडा, जगता लाके चला गया गुरु जी पास उस वेले तिन सेब वैसन, उना फरमाया, जगते, ए तिन सेब आज गुरु दे लंगर विच बचे पएने, इना नू सड़ा प्रसाद समझ के लै जाओ जगता सेट प्रसन हो गया, तिनना दे अंदरुनी पाव नू समझ गया सी, उस सेबा नू बड़े सदकार नाल परने विच बन के कर लै गया पुत्तर दी आस विच, उसने तेन व्या करवाए होए सन, तिनने पत्निया, जगते नू प्रसन चित वेह के बहुत खोश होई या तिनने, हाले जगते नू प्रसन्ता दा कारण पुछन वालिया सन, के जगते ने परने विचों खोल के तिन सेब उननू बखाए, ते कैंड लगा ए तिन सेब गुरु जी ने दित्ते ने, तुसी बड़े सदकार नाल, सदकुर्दा ते आनतार के, एक-एक सेब खालवो ते एक बहादर साब ओस वेले असामवाल कए होई सन, केसले, जगता सेठ तिनना पत्निया, ते पुत्रा नू लेके, माता गुजरी जीनू मथा टकौन ले ले लियाया उस्तो बाद, ओ गुरु करदा होर वी शर्दालू बढ़क्या, बाला प्रितम नू बहुत प्यार करदा सी, ते सदा देश ते बाकी पागातों, वदिया वदिया खिडौने, ते तोफे ले आके दिया करदा सी इकवा रोस ने बाला प्रितम नू पुछया, क्यो बार जा रहा सी, उना ले केडी सौगात लेके आवे गुरु जीने क्या, उना वास्ते एक सुन्दर कटार, ते तीर कमान ले आदा जावे जगते सेठ ने, एक बहुत वदिया कटार, ते तीर कमान गुरु जीनू पेट कीते बाला प्रितम दिया बच्पन दिया खिड़ावी विचित्तर सन खडौने आनाल खिड़न दी पजाए, उत तीर कमान ते गुलेल चलौन दा अप्यास करते गुरु जी, जेस हवेली वेच रेंदे सन, ओ हवेली वेच एक बहुत वटा खूल सी जेस ता पाणी बड़ा साफ ते मिठा सी ओस पाणी वेच दाल वीबड़ी छेती कालती सी सारे महले वेच और कोई खू ना होन करके लागले करांदियां सारियां जनानियां एस खू थे पाणी परन होंधियां जदो पाणी परके तोर पैंदियां ता गुरुजी गुलेले ता निशाना लाके कड़ा तोर देंदे पाणी सारा डुल जांदा ते जनानियां माता नानकी जी जा माता गुजरी जी पास शिकायद करतियां माता जी उन्हानू दिलासा दिन्दे ते कड़े दे मुलतों बद पैसे दे दिन्दे ओ जनानियां खुश हो जान्दियां क्योंकि उन्हानू नाले नमा कड़ा मिल जान्दा ते कुछ पैसे बाचवी जान्दे कई जनानियां जद पाणी नल पिचियां हुई यां शिकायद करन अंधियां तब अला प्रीतम कें दे मैं तोड़ा कड़ानी फोड़िया तोड़ी किस्मत खोड़ी है होन तोड़े पाग जाग पैन के पटिने सेब चि पितादा हुक्म सुनके अनंद पुरसेब वल पुरा परवार चल्या हुदास हो गई कुल लुकाई सारी मन के आग्या पर खरदार चल्या जारो जारी रूम देसन लोक सारे गोबिंद लेके दिली पैयार चल्या जिन्नु वेखे बिन कडी न लंग दी सी छट दिलाच यादा दिडार चल्या छट दिलाच यादा दिडार चल्या पहला पड़ा दानापुर सी पठने दी सारी संगत इत्थों तक नाल आई सी दानापुर विच एक माई रेंदी सी एक वार गुरु तेग बहादुर साब जादेस कस्वे विचाये सन ता एस माई ने एक हांडी विच खिचडी रेंगे गुरु साब नुखवाई सी माई ने हलेता को हांडी बड़े प्यार नाल सामके रखी होई सी जद उस माई नूँ पता लगा कि गुरु साब ते उना दा परिबार आज इथे आया होया ता ओ माई गुरु परिबार नूँ आ मिली हाथ जोड के बेंती कीती कि आज दा लंगर उना पास चकन उस दा प्रेम वेह के उस दा लंगर चकना सारे बान गए पर बाला प्रीतम ने क्या माता जी बाकी साब दाल रोटी चकन के पर मैं उस हांडी वेचरे नी खेचडी खावाँगा एस हांडी दी खेचडी सत गुरु आप खाके कैसा माई ये सुनके बहुत खोश होई उसने सारी संगत नू दाल फुर्का चकाया दी गुरु जी वास्ते खेचडी त्यार कारके लियाई माई जी दी हांडी कारके बाद वेच जडी संगत माई जी दे कार चोड़ती सी उस्ता नाम हांडी वाली संगत प्या क्या अगले दिन पटने वाली संगत एक प्यार विछोडे दी माल लैके वापस चले गई ते गुरू परवार लखनौर वाल चाल प्या लखनौर दे मसंदा ने गुरू परवार दे ठेरन लै चंगा प्रबांद कर देता सी लखनौर उस समय कोई चंगा खू जा बॉली नई सी एक खू सी जेस्ता पाणी बड़ा खारा ते पीण योग नई सी स्थानक संगत ने माताजी पास बेंती कीती के उनानू एक खू लबादिता जावे जेस्ता पाणी मिठा हुवे माता जी ने अपने खर्चे नाल एक खूँ पुटवाया इसता पाणी बड़ा निर्मल ते स्वादी सी इस तो पुरंद एक बॉली वी त्यार करवाई गई ताके अंदा जादा राही पाणी तो प्यासा ना जाए जद बाला प्रीतम लखनौर विखे ठेरे होये सन ता पीर पीखन शा नूँ भी पता लगा ओ बाला प्रीतम दे अवतार समे उना दे दर्शन करन पटना साब कहे सन जद पीर जी लखनौर पहुँचे ता ओसमे बाल गुरुजी आपने साथियानू गतके सिखा रहे सन पीर जी उना पास पहुँचे ते चोपके साथ सलमा कीतिया गुरुजी ने में खिडना छड के पीर जीनू गलबकडी पाले ते अपने कर ले आये पीर जी नुँ उना बेठन लेई आसन दिता ते आप उना दी गोधी विच जा बैठे पीर जी दे सारे साथी गुरु जी दे एस सने ते प्यारवल वेख के बहुत खुश होये ते सार्या ने वारी वारी गुरु जी अके सिझदा कीता पीर जी कुछ दिन एथे ठेरे ते बाला प्रीतम दे जोज वेह के वारने जानदे सत संगत ते कीर्तन दा अनंध भी मानते रहे बाला प्रीतम दे माख्यों मेठे बोलाने उननु की लिल्या सी वापस जान लगया पीर जी ने बाला गुरु जी पास बेंती कीती के उना उते मेरता हाथ रख्या जावे गुरु जी ने प्रसन होके असी स्थित्ती पीर जी तोड़ा डेरा सदा ही चलता रहेगा हमेशा एक रबते प्रोसा रखना ओ सदा दातार है अगले दिन सारा परिवार अनंध पुर्शाब वल चल प्या अनंध पुर्शाब दो में बहुत संगत बाला प्रीतम नू अगल वांडी लैन वास्ते आ रही सी रा वेच दोमा संगतां दे मेल हो गए दो में शबद गौंधियां अनंध पुर्शाब पौंच गईयां उस समय गुरु साब दरभार विच बिराजमान सा जा दोना ने बार जैकारयां ते शबद गायन दी आवाज सुनी ता आप उठके दरवाजे वाला है बाला प्रीतम जी पाल की विचो निकल के दोड के अपने पिता जी दे चर्नी लग गए चर्न बोसी कीती गुर्देव पिता जी ने अपने पुतर नो चुक के छाती ना ला लिया यारंग्जेब ने कश्मीर दे सुबे नो खुकम दिता के ओ कश्मीरी ब्रामनाओते सकती करे ते उना नो इसलाम कबूल करन लई मजबूर करे सुबा कश्मीर ने जाद सारे पंडता नो आरंग्जेब दा हुकम सुनाया ता उनाने सोचन वास्ते छे महीने दी मौलत मंगी एसे दोरान शिरी गुरु ते एक बहादुर जीनाल इर्खा रखन वाले के से व्यक्ती ने उनानू एसला जरूर दे दती के उस सिखांदे नौमे गुरु पास जान ओ बहुत किरपालू ते द्यालू ने त्वडी मदद जरूर करणके एसलाई कश्मेरी पंडतां दा प्रतनेद मंडल अनन्दपूर साब विखे गुरु जी नुआ मिलिया ते अपने दुख दी सारी व्यथा आचुनाई गुरु साब डुंगिया सोचा वेच डुब गए उना सामने होने सबाल सी कि जे ओ इना ते मसले दा हाल नहीं दसनगे ता इस सारे मुसल्मान बन जानगे ते बाकी हिंदू कौम ता अग्गे ही डुंगी खाई वेच डिक चुकी है ओवी इना वांग अपने तरम नू त्यागन वेच कोई उजर नी करन के इसले उनाने सोच के क्या पाई लोको एस संकट तद ही टाल सकता है जे इस दा विरोध कीता जावे इस दा मुकाबला कीता जावे जा कोई महान पुर्ख इस जुल्म दे खिलाफ अवाज उठाए ते अपने सीस दी बड़ी देंटों भी ना कबराए साहिब जादा गोबेंदराई वियो समय अपने गुर्देव पिताजी पास बैठे सन ओ समय उना दी उमर नौ साल दे करीब सी ओ कश्मीरी पंडता दे दुख दी कहानी ते अपने गुर्देव पिताजी दा उत्तर वी सुन चुके सन सब सुन के ओ बोले तो अधेनालों तेक बहादुर जी पामे अपने आपनों बहुत वड़ा महापुर्ख नई सन समझते पर अपने सुपुतर दी गल सुन के ओ प्रसन हो गए उना कश्मीरी पंडता नू क्या जाओ सूबे नू क्या देओ कि जी औरंग जेब गुरुतेक बहादुर जी नू तरम बदली ली कर सकदा ता उस सारे अपना तरम बदल लेंगे ते खुशी-खुशी इसलाम कबूल कर लेंगे कुछ दिना पिछोई अपने चोणवे सिखानों नाल लेके उदिली वाल चल पए पालक गोपिंद दे मुखोए बोल निकले हो तरम तो याज कुरबान केडा जुल्म जबर नू केडा ठल पवुल दोले हो यादा रखु मान केडा आप आया आप मुटोण लेई कौण आऊ खात्र हिंद दि दवेगा जान केडा महा पुर्शादी कुरबानी लोड है अचु पिता जी आप तो वद महान केडा शिरी गुरु तेग बहादुर जी मालवे देश विच्चो हुन्दे होए शिखी दा परचार करदे होए दिल्ली वाल चल पए औरंग जेव ने कश्मीर दे कवर्नर दी रिपोर्ट पढ़ दियाई गुरु साब नो कैद करण वास्ते होकम दे दिता गुरु जी परचार करदे करदे जद आगरे पुझे ता उथे साथियां समेद कैद कर ले गए ते उना नो दिल्ली लियाता गया दिल्ली विच उनानों बहुत तसिये दिते गए कि यो इसलाम कबूल कर लेन पर उना दे ना मननते उना दे समने पाई मतीदास जीनों आरे नाल चीर के दो फाड कर देता गया पाई त्याला जीनों उबल्दी देग विच बिठा के शहीद कर देता गया पाई सती दास दे सरीर दे द्वाले रू बन के उनानों जियोंद्यानों साड देता गया पर गुरु तेग बहादुर जीते इना कटनावादा कोई परभाव ना प्याँ उजरा पर न डोले उनाने हाकमानूं इहो क्या तुसी जो कुछ करनाय करूं मैं अपना तरम बदलन लई त्यार नहीं या जद गुरु जी किसे वी तरा ना मनने ता उनानूं दिल्ली दे चांधनी चौक विच लियाके सीज तड़नालों वक करके शहीद करते ता गया जदों गुरु तेग बहादुर जीनों चांधनी चौक विखे शहीद कीता गया त्योना दा सीज ते तड़ वक वक पैसा ता उस समय हाकमा ने चार चुफेरे पैरा ला दिता ताके कोई वी सिक तड़ जा सीज नू उठाके ना जा सके कई सिक एक कौतक वेक अती दुखी संग पर इने पैरे विच सीज नू चुकन दा किसे दाता नई सी लग रिया पर जद कुछ पीड हौली होई ता अजन जेद हवादे वरोले वांग पाई जैता ते पाई दुलो सीज चुक के इस तरह अलोब हो गए कि किसे सिपाई नू आवाज मारंदा मौका वी न दिता कुछ समय बाद जद उन्हाने सीज ना वेख्या ते चार चुफेरे सिपाई पिचवाए उस समय तक पाई जैता ते दुलो दिल्ली विचो निकल चुके सन्ग दो दिन ते दो रात सफर करते वो कीरतपुर साब पहुँचे उथे जाके उन्हाने सारा समाचार अनंदपुर साब पेचया अगले दिन जदो सीज लेके अनंदपुर साब पहुँचे तंबाला गुरू, माताजी ते होर सिख संगता अगे वद के सीज लेना या पाई जयता जीने, सीस बाला गुरु दी चोली पाया। बाला प्रितम बड़े द्रेड ते अडोल रहे। उन्हाने पाई जयता, ते पाई दुलो नो थापडा दिता, ते उना दी तलेरी दी उपमा कीती। गुरु साब दे सीस दा, अनांधपुर साब विखे संसकार कर दिता गया। गुरु साब दे तड़नू, एक लुबाना सिक, लखी शा, बड़ी हुश्यारी नाल, कपाद गड़े विच रहके ले गया। ते अपने कर विच जाके, चिता सजाके, अपने करनू अग ला दिती। इस तरह तड़दा संसकार हो गया। सीसवार्या, तर्मनार्या, मूसल्म दयाप मोड़ित्ता, कड़की पिजली अंबर लाल होया। डक्का जुलम दे रोड़ दा रोड़ दिता। इता धर्म तो वारनी जान अपनी रिष्टा नाल शहादत दे जोड़ दिता। चादिनी जोग दे बिच्चि अनेर होया। उटा जुलम दयाप मरोड़ दिता। गुरु गोबिन सिंग जी, ग्यारा नवंबर सन 1675 इसवी नूं, अनांधपुर साब विखे गुरु गद्धी ते विराजमान होय। बाबा बुड़ा जी दे वंश विच्चों, बाबा रामकौर जी ने हीरिया मोतियानाल जली दस्तार पेश करके कल की सचाई। गुरु गद्धी ते बैठते आई। गुरु जी ने ए अनुबव कीता, कि हुन जुलम दे सामने सिर्निवाउन दा समार लंग किया है। एस जुलम ते अत्याचार दा हुन डट के मुकाबला करना पएगा। जद तिली विच्च, जालमा ने गुरु तेक बहादर जी नू शहीद कीता सी। ता कोई वी सूर्मा सीज ते ताड़ चुकनू त्यार नीसी होया। जेडे कटर सिख वी सन, वो वी सिख होन तो मुकर गय सन। गुरु साब ने होने सोचया कि होने कैसी कौम त्यार कीती जावे। जेडी जुलम दा खिडे मत्य मुकाबला करे। तिक कुर्बानी करन्तों कदे वी पिछे ना हटे। उनाने एवी विचार बनाया कि सिखा दा ऐसा रूप बना दिता जावे। कि ओ लखा विचों खलोते वी पिछाने जा सकने। गुर्गद्धी ते बैठते आई गुरु साब ने अग्गे पिछे तक्या कि होन उनानों की करना चाहिता है। जिस कारज ले यो एस संसार विच आये सन। उस कारज नू संपूरन करन ले उन तों उपा अरंब करने जरूरी सन। इसले उनाने तेन कारजावाल त्यान तेना अरंब कीता। सबतो पहला उना अपना मन तन ते तन पढ़ाई वेच ला दिता। उना फार्सी, संस्कृत, ब्रिज पाशा ते पंजाबी दी पढ़ाई वेच निपुणता प्रापत कीती। अपनी फौजी ताकत नू बदाउन वास्ते फौज दी परती अरंब कर दिती। वड़े-वडे सूर बीर उना पास ओन लगे। तीजा कामसी सैनिक सिखलाई दा। इस वास्ते उना ने तजर्बेकार योध्यानू सिखलाई दे ला दिता। इस तरह अनांधपुर विच दिनो दिन रौन का बदन लगिया। गुरू जी ने एपका मान बना लिया सी कि जुल्म दा टाकरा तलवार नाली करना है। इस लए उना ने बकाइदा फौज रखन दा फैसला कर लिया। पंजाब विच्चों हजारां दी गेंटी विच सूर में उना दी फौज विच शामिल को रह संग। गुरू जी ने ए विचार कीता कि फौज वास्ते एक चंगे नगारे दी लोड है। नगारे तो बगैर फौज दी शान नी बन दी। नगारे दी आवाज दूर दूर तक दुश्मन दी दिल हिला देंदी है। ते एस उत्ते पेन पेन टांगनाल लाए गए डगे कई परकार दे संकेत वी समझा देंदेने। गुरुजी ने अपने वजीर दिवान नंद चंद नू एक वड़ा नगारा बनाउन दा हुकम देता। पर मसंद जड़े वेलियां खान दे आदी संद नगारे बनाउन दी तजवीज उत्ते कबरा गए। वो समझ दे संद के नगारा बजाउन नाल गवंडी राजे नराज हो जानगे ते हो सकता है के बादशा औरंग जेबवी इसनू माड़ा समझे। एसले उनने मिलके माता गुजरी जी पास बेंती कीती के गुरु साबनू नगारा त्यार करवाउन तो रोक्या जावे। माता जीनू उनना चंगी तरा समझाया के नगारा बनाउन नाल प्यानक लड़ाईयां दा सामना करना पैस सकता है। माता जीने मसंधा दी गल नू मन लिया ते गुरु जी दे ओन ते उननू क्या। असी संत मत दा परचार कर रहे हैं। संता साधा नू फौज रखन दी की लोड है। ते युद्ध असी केस वास्ते करना है। माता जी दी गल सुनके गुरु जीने बेंती कीती। मेरा तरम ते मेरे वडेरियां दा तरम हुण मेनू वंगार के कह रहे है। कि हुण मैं जल्म नू रोकन लेई शस्तर तारण करां। मेनू सचे वाई गुरु दा हुकम है। कि मैं संता दे गरीबां दी मदद करनी है। ते जाबना दा मू पनना है। मैं ऐसे सूरमया दी कौम पैदा करनी है। जना दी हाथ विच तलवार हुएगी पर मू विच वाई गुरु दा नाम हुएगा। माता जी गुरु साब दी द्रड़ता नू बेह के चुप रहे। ते गुरु जी ने एक सुंदर नगारा त्यार करवाया। एस नगारे दा नाम रणजीत नगारा रख्या गया। ये नगारा जाद वाजदा सी तकों आता केस दी आवाज जांदी सी। शिकार खेड़न समें गुरु जी ये नगारा नाल खड़ दे सन। सिर्माओर दा राजा मेधनी प्रकाश सी। उस दा शिरिनगर दे राजे फते चंद नाल काफी समें तो वैर चल्या आर्या सी। राजा फते चंद दी ती राजा पीमचंद दे लड़के नाल व्याई जानबाले सी। इस करके राजा फते चंद दी ताकत वेच ओर विवादा हो जाना सी। जदों तो रणजीत नगारा त्यार होया सी। राजा पीमचंद गुरु साब नाल इर्खा राखदा सी। ओ गुरु साबनो अपनी प्रजा समझदा सी। ते अपने लड़के दे व्यावास ते ओस परशादी हाथी दी मांग कीती सी। जेसनों गुरु साबने देन तों इनकार कर देता सी। राजा मेधनी प्रकाश नों ओस दे वजीरा ने सला दिती। कि जे ओ अपने राजी नों बचाउना चाउँ देनी। ता ओ गुरु गोबेंद राजी नों अपने पास बुलालें। गुरु जी ताकत विच सार्यां राजियां उतों पारी सन। उना दे पिछे सारे पंजाब दे होर सूबयां दे सिक जाना वारण नों त्यार सन। मेधनी प्रकाष ने एक अकलमंद वजीर नों गुरु जी पास अनांध पुर्पेजियां। उस वजीर ने गुरु जी पास बेंती कीती। महराज साड़े देश वेच कुदर्ती नजारे दिलनू मोलें वाले नी। शिकार ब्यांत है। ते तोड़े शर्दालू राजा मेधनी प्रकाष ते उना दा परिबार तोड़े दर्शनानू लोच रहे दे। एसले उना ते किरपा करो। गुरु जी शिकार दे बहुत शोकीन चां। उस मन मोने इलाके वेच जान ले उनानू कोई अतराज नही सी। उना अपने वजीर नंद चंद, मामा किरपाल चंद, माता गुजरी जी ते होर वजीरान आलसला कीती, ते नाहन जान दियारियां करते थियां। नाहन पहुंचन ते राजा मेदनी प्रकाश ने उना दा बड़ा निका स्वागत कीता। गुरु जी ने नाहन पहुँच के पहला कामे कीता कि राजा मेधनी प्रकाश ते राजा फतेचंद दी सुला करवा दिती ते राजा फतेचंद ने राजा मेधनी प्रकाश ता जिड़ा इलाका जबरदस्ती मल्यासी ओव वापिस कर दिता राजा मेधनी प्रकाश इस कल्तों बहुत प्रभावित होया उसने गुरुजी पास बेंती कीती के ओ उसते इलाके विच रहके ही लोका नू निहाल करन गुरुजी ने राजा मेधनी प्रकाश दी बेंती नू मन के नाहन रियासत विच ठैरना मन लिया गुरुजी ने अपने निवास वास्ते जमना द्रया दे कंडे उते एक रमणी एक स्थान दी जोन कीती उते उस समय एक पुराणा नगर वस्ता सी जेस्था नाम पॉंटा सी उन्हा ने एस नगर नूँ सुन्दर बनौन दा विचार बनाया जमना दर्या जद पहाडा विचों वल वली में खाके मैदानी इलाके विच आके निकलता है ता एक सुन्दर नजारा पेश करता है एस रमनीक थां ते राजे दी सहायता नाल गुरु साब ने पत्थरां दा एक पक्का के लाव सारया ते विच रहाईशी मकान भी बनाए सयद बुद्धू शाह सड़ोरे ते रेंडवाले सन ओ खुले ख्याला दे सूफी फकीर सन ते उना दे समने हिंदू मुसल्मान बरापर सन उना पास एक बहुत वड़ी जगीर सी ते हजाराई चेले उना दी सेवा विचहा से रहन दे सन जगीर दी आमदन तों ओ हर समय हिंदूआ ते मुसल्माना वास्ते खुले लंगर लाच हड़ दे सन ओ गुरु नानक देव जी दे बहुत शर्दालू सन ते जदो नानों ये पता लगा के गुरु नानक साब दी गद्धी दे विराजमान गुरु कोबिंद राय जी पॉंटा साब विखे आ गई नी ते उना दे मान विच ए प्रभल रीज पैदा होई के गुरु साब दे दर्शन की ते जान सयद जी अपने सेंकडे चेले बाल्यानों लेके गुरु जी दे दर्बार पुचे ओ समे दर्बार लगा होया सी ते एलाही कीर्तन दा परवा चाल रहा सी सयद साब जद गुरु जी दे सनमुख होए ता उना दा गुरु जी अगे सिर नवाउन दा होंसला ना पया जेस व्यक्ती नू रोज सैंकडे लोग सजदा कर दे सन पला उ किसे हो रगे के में सेर नवासाखदा सी गुरु जी ने जद उना नू वेख्या ते उना दे मन दे दवन्द नू समझ लिया उना ने उसनों अपने पास बुलाया ते बड़े अधर नाल बैठन वास्ते किया उना दा हालचाल पुछिया ते उना दिया अखा नाल अखा मिला के मुस्कुरा वए पीर जी वी गुरु जी नू वेख के बहुत खुश होए ते उना गुरु जी नू क्या मेरे मन विच हर विले एक ख्याल कुम्दारिंद है कि अल्ला नाल मिलाप के में हुए गुरु जी ने फरमाया अल्ला तां जर्रे जर्रे विच बस्त है हर मनुख दे अंदर बस्त है पर असी अपनी सोड़ी जई दुनिया विच ही गवाच जन्ने है अग्यानता कारण असी मेरी मेरी विच फस जन्ने है ते हौमे दा शिकार हो जन्ने है जद साड़े अंदर अल्ला ते दर्म्यान उसरी होई हौमे दी कंद टैजन दी है ता असी खुद अल्ला दा रूप हो जन्ने है पाव अल्ला नू असी पाले ने है पर जे एक पासे माया दे मुविच फसे रहे ते दुजे पासे पामे सरीर नू कश्ट देन वालियां किनियावी कोर तपस्यावा करिये पर फिर वी असी अल्ला तों दूरी रहने है साड़ा दिल अल्ला नू मिलन ले नहीं करता बलकि उस पासों दाता मंगण नू जी करता है असी तान दौलत, पुत्तर, रुत्वे ते चोधर नू मंग देयां पर जद साड़े मन विच्चों सब खौशा मुख जांदियां ने साड़े विच्चों हो मैं अलोब हो जांदियां ते यसी मेरा मेरा दी थांदे तेरा तेरा करतेयां ते अल्ला नाल साड़ा मिला आप हो जांद है गुरू जी पासों एक अलना सुनके पीर जी दे अंदर जड़ी हो मैं दी कंद सी उट आगई जेड़े अपने आपनों बहुत उच्चा समझते सन निमाने हो गए ओ उठके गुरु साब दे चरना ते टैप आए ते कैंड लगे जे सिलाही नूर दी पाल वेच मैं कई उपराले कीते सन आज मैनों देस्पया आज मेरी संदकी दी मनसल मैनों मिल गई है राजा पीमचंद ता गुरु जीनू अपना वेरी समझता सी ते चौनदा सी के गुरु जीनू पहाडा विच्चों कट दिता जावे राजे पीमचंद दे लड़के दी राजे फ़तेचंद दी लड़की नाल सगाई होई सी व्याद इसमें जद सारे राजे इकठे होए ताउना इस सला कीती के व्याद तो पहला लड़ाई करनी कुछ इतने पर व्यादों बाद आउंदे समें सारे मिलके लड़ाई करन पीमचंद एक बड़ी फौज लेके अपने लड़के नू व्योन वास्ते चल पया पर फते चांद दी रियासत नू जड़ा सिद्धा राज आन्दा सी वो पॉंटा साब विच्चों ही चांदा सी उना गुरुजी पासो रा मंगया पर गुरुजी पहाडी राजयां दी निती नू समझ दे सन उना लाडे ते पुरोहुत नू ता रा दे देता पर जांजनू लम्मे रा जान वास्ते क्या पीमचंद ते उस दे साथी राजय इस गलते बड़े नराज हुए ते व्यातो बाद उनाने गुरुजी साब ते हमला करन दी पूरी योजना बना ले जिमें उमीद सी पीमचंद ने अपने राजयां ते पठाना दी फौज लेके गुरु साब दिया फौजां ते हमला बो बड़े कमसान दी लड़ाई हुई ते गुरु साब दे सूर्मया ने पहाड़ियां नों हैरान कर दिता ते ऐसी मारो मार कीती के पठाना दे पहाड़ियां दे पैर ना टिकन दिते गुरु साब ने अगे वदरे राजयां अपने तीरांदा निशाना बनाया राजा हरीचंद ने गुरुजी दे तिन वार कीते पर गुरुजी दा वो खुझ भी बिगाड़ ना सके गुरुजी ने इकको तीर खिच के मारया ते राजा हरीचंद नू जमलोग पेज दिता पहाडियाने जादे विख्या कि उना दे आगु मारे गए ता उना नू पाजद्यानू रा ना लबा पंगाणी दा युद्ध जितके गुरुजी नंदपुर साब आ गए इत्थे आके उना कई केले त्यार करवाए ते अपने इतबारी सिखानू फोजी सिखलाईडेनी अरम कर दिती पहाडी राजे होन डर दे सन ते अनांदपुर साब ते हमला करन्दा किसे दा होंसला नहीं सी उना दिना वेची जम्मूद हाकम मिया खान नू दिली वलों ये आदेश होया कि ओ पहाडी राजे तो खिराज उगरा के पेचे पहाडी राजे ने कई सालां तो खिराज देना बंद किता होया सी हाकम मिया खान ने इस कामलेई फौजदार आलिफ खान दी ड्यूटी लाए आलिफ खान एक तगड़ी फौज लेके नदाउन पहुंचया एथे आके उस पीम चांदते होर राजे नू सुने पेजे कि जाओ खिराज अदाकरन जा लड़ाई वास्ते त्यार हो जाए राजे पहला ता डर्दे मारे खिराज देन नू त्यार सन पर फेर उना विच्वई केसे ने सला दिती के एस बारे गुरु सावतों पोचले आ जावे गुरुजी ने उना नू ए राए दिती के उ खिराज ना देन ते लड़ाई लई त्यार हो जाँ इस समंदी गुरुजी ने उना दी हर तरा मदद करन्दा वादावी कीता गुरुजी दी सहायता नाल सारे राजे आलफ खान ते टोट के पैगए ते बड़ा कमसान दा युद होया आलफ खान दे जद वड़े वड़े सूर्वीर मारे गए ताउ जान बुचा के पाज गया पहाडी राजे एस जित ते बहुत खोश होये ए जित भी असल विच गुरुजी दी ही जित सी गुरु साब ने उना नो समझाया के जे ओ इकठे होके रहनगे ताउ पारी तो पारी फॉज नो पांच दे सकते रहे गुरु गोबिंद सिंग जीदे चार साहिबजादे सन्थ वड़े साहिबजादे दा नाम बाबा अजीद सिंग सी आप माता सुंदर कौर जी दी कोक तो बाई विसाथ सम्मत स्तारा सो तर्ताली बिक्रमी नो पॉटा साब विखे पैदा हुए दास्ते ने के जद गुरु जी पंगाणी दा युद जित के वापस पॉटा साब आये सन्थ ता ओस समय साहिबजादे ने जनम तार्या सी जित दी खुशी विच गुरु साब ने बच्चे दा नाम अजीत रख्या दूसरे साहिबजादे बाबा जुजार सिंग जी सन्थ आप माता अजीत को और देग्रे 14 असू सम्मत स्तारा सो संताली 1690 इस्वी नो पैदा हुए आप वी अपने वड़े प्रावां बड़े सूर बीर ते हर प्रकार दी शस्तर विद्या विच निपोन संद आपने वी अननपुर साब दियां सारियां लड़ाईयां विच पागलया ते तीर तलवार दे अनोखे जौर विखाउंदे रए तीसरे साहिबजादे बाबा जुरावर सिंग माता अजीद कौर दी कोखतों पैदा हुए आप वी छोटी उमर विच जंगा युद्धा विच पलन करके कई प्रकार दे शस्तर चलोने सिख गए सन आप जी दी दादी माता गुजरी जी आप नाल बहुत प्यार कर दी सी ते ओ आपनू सिख सूरबीरा दिया कहाणिया सुनों दे रहें दे सन गुर गोबिन सिंग जी दे सब तों छोटे पुत्तर साहिबजादा फते सिंग जी माता अजीद कौर्देकार फगण सदी साथ सम्मत स्तारासो पच्विंजा विक्रमी नू परगठ हुए सम्मत स्तारासो च्विंजा दिविसाखी तों काफी समा पहला गुरु साब ने सारे हिंदुस्तान ते होर काबल कंदार देशां विच एस उनेहे पेजे के एस वार विसाखी ते मौके सब संगता हुम हुमा के पहुँचन गुरु साब दे हुकम नामे मिलन ते सब सिखां विच जोश पर गया तो आपने सारे कामकार विचे छड़के अनांद कुर्सा पहुचन रखे विसाखी वाले देनेक बहुत वड़ा सुन्दर तंबू लाया गया गुरु साब दे तख्त दे पच्छे एक छोटा पर कीमती तंबू लाया गया सारी सिख संगत दरबार विचा के बैठ रही सी आसाजी दी वार्दा इलाही कीर्तन हो रहा सी सारी संगत दियां अख्छा गुरु साब दे दिदार दी तांग विच टिकियां सान जद आसाजी दी वार्दा पोग पैगया ता गुरु जी ओस छोटे तंबू विचो निकल के संगत दे सनमुख आए पर दर्शन करके सारी संगत हैरान रह गई अज गुरु साब दे चेरे ते एक अनोखाई चलाल सी उना दियां अखा जवाला वांग पाख रह या सन ते चेरे उते कोई वखराई इलाही नूर सी उना दे हाथ विच फड़ी चंडी रूपी तलवार बिजली वांग चमक रही सी अपने तख्त दे बैठन दी बजाए खड़े होके तलवार नू सारे जोश नाल हवा विच कुमाके ते गर्जमी आवाज विच जो बुले एप गौती सदाई सीस मंग दी है आज एस नू एक प्यारे सिख दे सिर दी लोड है की तो अड़े विचों कोई ऐसा सिख है जो अपने गुरु नू सीस पेट कर सके गुरु जी दा एह हुकम सुनके सारे दरबार विच चुप चागी सारे जान दे सन के गुरु जी सिखां दे सिरादी रख्या कर दे सन पर उना वलों सिखां दा सीस मंग न एक बिलकुल अनोखी ते अनोनी गाल सी गुरु जी फेर कड़के बोले एस सिरी साव किसे प्यारे सिख दा सीस मंग दी है है तो अडविच गुरु दा प्यारा सिख जो अपने गुरु लई सीस पेट कर सके सारे सननाटा चाया होया सी ते लोग एंज साक उठके बेठे सन जे में कोई शेर नुवेख के साहीन हो जानत है सारे एक दुझे वल भी वेख नहीं सी रहे तांके गुरु जी उनना दे चेरियां दे कुछ पाड़ी न लेंड गुरु जी तीसरी वार कैनी वाले सन के एक सिख उठके खड़ा होया ते बेंती कीती मेरा ए सिर आप जीदा ही है मैनू करना मैं आप जीदे खुकम दी तुरंथ पालना नी कर सकया मैनू बेंत खुशी होये की जि मेरा ए सिर आप जीदी तल्वार दी तार्दा आनन्द प्रापत कर सकेगा ए सिख लाहौर निवासी पाई दयाराम सी गुरु साब ने बड़े रोवे चाके पाई दयारामनू बाँ तो फड़या ते उस तंबू बेच लाए गए जेडा के उना दे तखत दे पिछे लगा हुया सी सारी संगत ने तलवार किसे दे सिर्थे वजदी सुनी ते एक तड़ जमीन ते डिगण दी आवाज भी आई ते फेर उना ने तंबू तो बार लव दी तार निकल दी विवेखी सारे लोग पहबीत होए बैठेजन के गुरू साब लवनाल रंगी तलवार नो लेके तंबू तो बार आए ते तलवार कुमाँदे होए फेर गर्ज के बोले एस तलवार नो एक और सी इस दी लोड है आव कोई गुरू दा सिक एस तलवार दी प्यास मिटाओ दरबार विच फेर करुणावाई चोप छा गई परेशवार दिल्ली तो आए पाई तरमचांद ने अपना सीस पेंट कीता पाई तरमचांद दावी उही हाल होया ते गुरू जी जद तीसरी वार लवप जीतल वार लहराउंदे वार आए ता द्वार का निवासी पाई मोकम चांद उठया ते उस अपना सीस पेंट करन दी बेंटी कीती जद चोथी वार गुरू जी लवप जी तलवार लेके बार आए ता बिदर निवासी पाई साब चंद ने गुरू जी दियां खुशियां प्रापत करन ले अपना सीर पेंट कीता पाई साब चंद दावी उही हाल होया ते गुरू साब फेर होर जलाल वेचा की कैंड लगे एस पुकौती दी अजे प्यास नहीं मिटी एस नू एक होर सिख दे सीस दी प्यास है उठो कोई मादा लाल ते गुरू दियां खुशियां प्रापत करो उन गुरू साब नो दुजी वार कैंड दा मौका नहीं मिल रहा सी चट जगनात ते रेंड वाले पाई हिम्मत राए उठ खड़े होये उठ खड़े होये उठ कैंड लगे हे सचे पात्षा मैं थो देर हो गई है पोल मुआफ करना मेरा सिर आप दी तलवार दी तार नू त दारस रिया है छेती करो ते शिरिप गौती दी प्यास नू मिटाओ गुरू साब उसनू भी तंबू विच लाए गई तलवार वजजन ते ताड़ डिगन दा खड़ाक आया ते फिर लओ दा पर नाला तंबू तो बार वैत उर्या बार बैठे फिर सारे सेख उडिकन लग है गुरू जी नंगी तलवार लएके बार निकलन गे पर काफी देर उडिकनों ते गुरू जी बार ना आये सारे दिया नजरा तंबू ते लगिया सन ते एस कौतक नो बेसबरी नालता करे सन काफी समय बाद गुरुजी बार आए पर सारे वेख के विस्माद दे अस्चर्जदा दे समंदर विच डुब गए कि एस वार गुरुजी नंगी तलवार लेके बार नहीं सन निकले बल्के उना दी तलवार मयान विच सी ते उना दे नाल उना वर्गाही रूपतारी पांज और सिक सन उना पंजा दे जेरे उते गुरु साब वांग जलो चलक्रिया सी ते उना पंजा दी निराली सुंदर तार दे ठाट वेख के सारी संगत वाहे गुरु वाहे गुरु कै उठी सी सीज पेंट करण वाले पंजे सिक गुरु साब दे तखत पास आख लोते फिर गुरु साब ने संगतानू उपदेश दित्ता ते अपने तखत उते बिराजमान हो गए उना एक सरब लो दा बाटा मंगवाया उस विच उत्तम जल पाया बाटे पास बीर आसन विच बैठके खंडा फेरन लगे ते नाल नाल बाणी दा पाठ उचार दे गए जादो अमरित जेस विच इलाही बाणी ते गुरु जी दी आत्मिक शक्ती कुल गई ता माता साब देवा ने एस विच पतासे बादेते जादे पतासे भी पूरण रूप विच कुल गई ता गुरु जी बाटा लेके खड़े हो गई उना पंजा प्यारयानू बीर आसन विच बैठनू क्या बाटे दा अमरित उनाने पंजा सिखानू चकाया ते ओस अमरित दे छटे उना दियां अखा ते सरीर ते मारे फेर उना ने अमरित नू उना दे केसा चपाया पंजा सिखा नू अमरित चखा के गुरु जी ने उना नू आदेश दिता के ओ अपने हथी अमरित उना नू में चखाऊन ओ पहला ता कुछ चिजगे पर गुरु जी ने उना नू क्या आज तु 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 इसले तोडे नामानाल दास चंद आद नहीं लगेगा बलके हर एक दे नामनाल सेंग लगेगा इस तरह उना पंजा सिखा दे नामानाल सेंग लाके उँ आप वी गोबिंद रायतों गुरु गोबिंद सेंग हो गए बाद विच उना पंजा प्यारियानू अमरित त्यार करण लेग गया ते उँ अमरित बाकी संगत नू छकाया गया इस तरह कोज दिना विच लखा सिख अमरित छक के सेंग साज गया हार एक सेख नू उना पांज ककार बक्षे ते इना ककारानू हर समय नाल रखन दा आदेश दित्ता इपांज ककार ने केस, कंगा, कडा, काच, ते किरपान कोतक वेख के अज दतार वाला खुशी छा गई अज मैदान अंदर कौम शेरा दियज ते आर किती आया होसला नमा इनसान अंदर इक इक करके पंज सिंग सजे खाल सा पंथ दा किता एलान अंदर अमरत शक के खाल सा त्यार होया थल पैज ना कमसान अंदर थल पैज ना कमसान अंदर थल पैज ना कमसान अंदर जिन्ना पंजा सिखा ने गुरु जी नू अपने सीज पेंट कीते सन गुरु जी ने उन्हानू पांच प्यारे कैके सतकार्या ये पांज प्यारे भी सिख तरम देनाली अमर हो गए अज किते भी अरदास होवे ता इना पंजा प्यारे नू जरूर याद कीता जान्द है इना पंजा प्यारे दा नाम चार सा इबजाद्यां दो में पहला ओंदा है जद शाही फोजानू खुली लड़ाई विज बार-बार हार दा मूँ वेखना प्या ता उना सोचया के किसे तरा अनांदपूर दे किले नू केर लिया जावे ते किले दा राशन पाणी बांद करके सिख फोजानू हत्यार सुटन ले मजबूर कीता जावे जादे केरा काफी दिन चालता रहा ता किले दे वसनीकानू काफी मुसीवतना दा सामना करना पया पर फिर वी गुरू साब ने किलाख खाली न कीता ता हाकमा ने औरंग जेब वनों लिखी एक चिठ्धी गुरू साब तक पुँचाई एस चिठी विच गुरु साफ दी बहुत उस्तत कीती गई सी ते औरंग जेब वनों कुरान ते मुहम्मद निया कस्मा चुकिया हुनिया सन के किला खाली कर देवो ता आपनों कुझ नहीं क्या चाएगा ता सिखा दा माड़ा हाल वेह के ते चूठिया कस्मा उते परुसा करके गुरु जी ने किला खाली कर देता एक दिसंबर दा महीना दुजा मी ने री ते ठका वगण करके कहरानी ठंड सी पर जद गुरु साब जी बार आए ता मुगल फौजा पुरान ते मुहम्मद दिया कस्मा बोल गईया ते उना गुरु साब दा पिछा कीता इसे तुफान विच मादा गुजरी जी ते छोटे साहिब जादे विछड गए गुरु साब साहिब जादा अजीद सिंग ते साहिब जादा जुजार सिंग ते अपने पांज प्यारियां ते इतबारी सिंगा समेथ चमकौर साब वल चले गए चमकौर साब पहुंचके आपने एक कच्ची गड़ी वेच तिकाना कीता ताके इत्धों वैरिदा मुकाबला कीता जा सके गुरु जी कच्ची गड़ी वेच मोर्चे लाके बै गए गए रात पैंदियां दास लख दे करीब शाही फौज ने गड़ी नू आके दिया गुरु जी चोणवेट सिर्कड सूर्व्यानू चोण चोण मार रहे साथ अंत विच शाही फौज ने गड़ी दा दर्वासा तोड़न दा फैसला कीता पर गुरु जी पंजा सिखा देक जथे नू मुकाबला करन लेई पेज दे जेड़े सेंकड़े वैरियानू लताड़े शहीद हो जांदे इसे तरह बाबा अजीद सिंग दे बाबा जुजार सिंग गुरु जी पासों आग्या प्रापत करके वैरियान दे आउ लोंदे लोंदे शहीदिया पा गये फिर जथ पांच प्यारे ही रह गए ता उन्हाने गुर्मता करके गुरु जी नू मजबूर कीता कि उ किला छटके चले जान ते खालसे दी अगवाई करन पंजाँ प्यारे ही आग्या दे मुताबिक गुरु जी पाई दया सिंग पाई तरम सिंग पाई मान सिंग इना समेथ किले तो बार आ गए गुरु जी चल दे चल दे माची वाड़े पुझे जिथे उन्हा एक खूद पाने पीता ते उथे आराम करन नू सोंग है इथे ही पाई दया सिंग पाई तरम सिंग ते पाई मान सिंग उन्हा नू आ मिले माची वाड़े गुरु जी जिस गुलाबे खत्री दे करवेज ठैरे होये सन उस गुलाबे ने गुरु जी दी बहुत सेवा की दी पर दिलों हो डर्दा सी कि जे किसे नू पता लग गया ता उसनी खैर ने उथे ही दो पठान प्रा गनी खान ते नभी खान रेंदे सन जेड़े गुरु जी को ओल कोडे वेजया करते सन ओ गुरु जी दे बड़े शर्दा लुसन गुरु जी बारे सुनके ओ गुलाबे दे कार आए एक माई ने गुरु जी नू एक खदर दा थान पेंट कीता सी उनने इसला दिती के एस खदर नू नीला रंग्या जावे उस नीले खदर नाद गुरु जी ते बाकी सिखादे चोले त्यार कीते गए ए पुशाके पाके गुरु जी ते उनना दे साथिया ने अपने केस पछानों सुट ले इस तरह पेस तारण करके गुरु जी एक पाल की विच पैग है जेडा वी कोई पुच दा सी उसनू एहो दस्ते सन के ओ अपने उच दे भीर नू ले जा रहे ने चलदे चलदे ओ पेंड कनेज जिलालू द्याना पुचे गुरु जी कोच चेर एथे ठहरे कनेज तो तोर के गुरु जी हेर पेंड पुचे हेरा तो चलके गुरु जी रायद कोट पाई राय काला दे पास ठहरे ओ मुसलमान जठ सी पर गुरु जी दा वढ़्ड Alleg ужас़ी गुरु साब रायकोट तो चलके पेंड दीने आ गए इथे हर गुबिन साब दे एक गुर्सिक दे तिन पोत्रे रेंदे सन इना तिना प्रावा दे नासन शमीरा, लखमीरा ते तख्दमल गुरु साब इना पास काफी समा रहे ते फिर अमरित परवा चलन लगा इथे दिने पेंडवेच ही गुरु जी ने जफर नामा पाव फते दी चिठी लिखी दिने तो चलके गुरु जी कपूरे दे कोल पहुँचे कपूरे ने उन्हानों एक वधिया कोडी पेंट कीती गुरु जी जियों जियों अगे बाद रहे सन उनना नाल सिखा दी गेंटी बद दी जान्दी सी कोड का पूरे तो टिलवा राही हुदे हुए आप जैतों जाडेरे लाए इत्य आप जी नू पता लगा के सूबा सरहंद एक बड़ी फौज लेके आप दे पिछे आ रहे है इलाके दे सिंगा ने आपनू सला दिती के शाई फौज दा मुकाबला करन लेई खिदराने दी टाब सबतों टोकवा स्थान है गुरुजी ने आपने कुझ सिख वकवक स्थाना होते हुकम नामे देके पेज देते के ओखे दराने दी टाबते इकठे होन माजे वेचे जादे सुनेया पोंचेया ता सूर बीर सिंगा विच जोश पर गया चब आल दी रेंड वाली एक माई पागो मर्दां वाला बाना पाके तलवार नेजा लेके कोडे चाड़ बैठी उस दे नाली सुर सिंग दा रेंड वाला पाई महा सिंग चाली सिंगा दा जथा लेके त्यार हो गया एस इलाके दे सिंगा नू जद गुरु जी दे परवार्दिया शहीदियां दा पता लगा ताउ बहुत रोव जा गये सन इस दो पहला कि ओ एक वड़ी फौज गठी कर दे ओ चाली सिंगा दा जथा लेके वाउ दाई खिद्राने दी टाग दे जा पहुँचे इथे इनाने गुरु साब दे दर्शन दे दार कीते ते गुरु पासों माफी मंगी कि ओ पहली याँ जंगा वेच गुरु साब दा साथ नई संदे सके जद उना माई पागो नू सूर बीरां दे बाने वेच वेख्या ताउ निहाल हो गए उन खाल से नू कोई नई सीहरा सकता उनानू छेती ही पता लगा के मुगल फोजा उना दे बिलकुल नेड़े आगियाने माई पागो ते पाई महा सेंग ने गुरु पास बेंती कीती के गुरु जी अपने होर सेंगा नू नाल लेके उच्चे टिले दे पहुच जान वैरी दे पहले हले दा ओटा करा करनके वैरी इना लम्मा जंगल लंगदा होया काफी ठक्या ते पुखापयासा होएगा इथे दस दस को तक किते पाणी नहीं है जड उनानू खिद्राने दी टाब विच भी पाणी नहीं मिलेगा ते उ प्यास दे मारे ही मार जानके गुरु जी उना दी बेनती मन के अगे निकल गए इना सिंगा ने अपने कछेरे दोपटे ते खेस आद दूर दूर चाड़ियां उते टंग दिते जिस्तो ये पता लगदा सी के अगे हजारां दी गिंटी विच फौज डटी होई है कोट कपूरे वाला कपूरा फौज दी अगवाई करदा उते पौँच गया क्योंके वो जानदा सी के गुरु साब खेदराने दी टापते गए ने चाली सेंग शेर वांग कज दे शाई फौज दे जा चड़े कोज बला वेच योना आउ लाके सुट के ते माई पागोड सब्तों अगेवाद के लड़ी ते मुगल देंटानू इंज मलिया मेट का रही सी जमेंके देवी चंडी माई पागोदा रूपतार के आ गई हुवे कुछ समय बाद कुछ सेंग शहीद हो गए ते बाकी दे जखमी होके देख पए जद वजीर खान ते उना दी फौज ने बेख्या के उना दा मुकाबला करन वाला कोई नहीं है ताउ द्रे नाल व्याकुल टाब वाल बदे पर टाब नू पाणी तो सखनी बेग उ बहुत न करने राश होए जद कपूरे ने उनानों दस्या के पंदरा को अगे ते दस को पिछे किते वी पाणी नहीं है ताउं फौज समेथ पिछे पर्त गया जद लडाई खतम हो गई ता गुरुजी लडाई वाले स्थान ते आये ते शहीद होए सिंगा दा मूँ पूझ दे प्य महासेंग वी आखरी सामा ते सी गुरु साब ने महासेंग दा सेर अपनी को दी विच लेया ते महासेंग दे बेंती करनते ओस वलों लिख्या बेदावा पाढ दिता इते शहीद होए सिंगा नों गुरुजी ने मुक्तियादा खिता इस तरह कर दे ओ ओस अस्थान ते वी पारम लाई ते उस्ते मुँवेच पाणी पाया। जद गुरु साब ने उस्ते चेरे ते पाणी ते छिटे मारे, ताओ होश विचागई। ओ, तन सत्गुरु, तन सत्गुरु केंदी, उठके पैगई। गुरु साब ने उसनू महसेंग दी शही दी ते होर सेंगा बारे द बाद विच गुरुजी ने अपनी देख रेख विच माई पागोदा इलाज करवाया ताउं बिल्कुल तंद्रुस्त हो गई सत्कुरां पासो अमरित छक्के ओ माई पागोदों माता पाग कौर बन गई खिद्राने दे शहीदानू गुरुजी ने मुक्तियां दा वर देता पाव क्यो जनम मरण तो मुक्त हो गई सन उना दे एस वर सदका ही खिद्राने दी टाब दा नाम मुक्त सर पैगया ते आज काले थे एतिहासिक शैर मुक्त सर बस्या होया है मुक्त सर देशनान नू गंगा देशनाल नालोवी ज्यादा महत्ता दिती जान्दी है जेडा मागी दी संग्रान्द नू एस सरोवर विच्चे शनान करदा है ओ एस दुनिया दे पावसागर नू पार करजन्द है तख्त शिरी हरमंदर साब पटना साब गुर गोबिन सिंग जी ने अपने बच्पन दे लग पग सत साल पटना साब गुजारे इस दर्थी ते गुरु साब अपने निके निके पैरांदी अमिट छाप छड़ गए जेडी समा पाके इतिहासे की यादगार हो निपड़ी पंडित शिवदत रहीम बख्ष पीर अरिफो दीन सैयद पीखन शा ते राजा फते चंद मैनी गुरु साब दे खास शर्दालूँ बिचों कोए लिए बाल गोबिन राए अपने बच्पन दे कौत का नाल पटने दी तर्थी ते अमिट छाप छड़ गए ये सस्थान दे गुरु जी दे बच्पन दे चार तीर एक तलवार चकर खंडा छटी चकरी बागानात खंजर कंगा गुलेले दी गोडी शोब नीक ने गुरुद्वारा बाल लीला साहिब गुरुद्वारा बाल लीला साहिब नो मैनी संगत्वी आख्या जाए एवी गुरुजी दे बच्पन दे कौत्का नाल समद्देत है ए तख्थ शिरी पटना साप्तों लगपग एक फरलांग दी वित दे है फते चंद मैनी पटने दा एक बहुत बटा जनिदार सी उस दे कर कोई उलाद नहीं सी एक देनो दी पतनी प्रभु अगे पूजा कर रही सी ता गुरुजी उस दी गोदी विच जा बैठे ते उस नो मा दे नाम नाल पुकार्या गुरुजी दे माता कैंटे राणी नो मानसिक त्रिप्ती हुई ते ओ तरम दी माता अखवाई गुर्द्वारा शिरी गोबिंद कार्ट ए गुर्द्वारा गोबिंद कार्ट है इथे बचपन विच गुरुजी अपने साथियां दियां दो पार्टियां बना के चूट मूट दी लड़ाई कर दे ते फिर जित्ती होई पार्टी नो इनाम देंदे इथे गोबिंद कार्ट विख्री आपजी ने पंडित शिवदत नो राम दिरूप विच दर्शन दिते सन इथे ही गुरुजी ने अपने दोवे कंगन दर्यावित सुटे सन गुर्द्वारा हांडी सा जदों गुरुजी पंजाब हुँ जान लगे तद उना दे सफर दा पढ़ा दाना पुर सी एथे एक बिर्द माई जेस्ता नाम जमना देवी सी अपने छोटे जैकार्णों पवित्तर करंहित गुरुजी दी आउन दी खबर दे खिचडी बनाके उनानू याद कर रही सी गुरुजी ने संगत समेब ओस माता दी खिचडी खा दी संगत ज्यादा हुन करके माता जी कब रा गए माता जी ने अरदास कीती ते गुरुजी ने ओस हांडी नो अम्रिता बक्षी ते ओस हांडी जो खेज़ी मुक्की ही हैं गुर्द्वारा पॉंटा साथ इथे गुरुजी अपने बविंजा कभियां दा कलाम सुनया करते साथ ते अपना कलाम सुनाया करते साथ इते ही गुरु जी ने संस्कृत गरंथादा अनुबाद करवाया साल 1699 विच तख्ट शिरी केसकर साब उते गुरु जी ने खालसा पंथी साचना की दिसी झालसा पंदे गुरु जी ने सिर्शा अनुछ जी ने साचना की दिरी केसकर साचना की दिसी ने साचना की दो जाज़ जी जाएगा है